देखो हम लोगों की जो last class हुई उस last class में तुम लोगों ने पूरी तरीके से data handling की जो second exercise थी पाइचाट वाली वह complete कर लिए है ना तो अभी आम लोग इसकी next exercise में move करते हैं next exercise यानि कि मैं अभी ले रही हूँ पहली exercise जिसमें आप लोगों को histogram बनाना है जम आप छोटे थे छोटी classes में थे तब आप लोगों ने obvious है कि जो normal graph होता है वो normal graph बनाना तो आपने सीखाई ही है है ना no doubt उसमें ऐसा कुछ doubt नहीं है कोई संशय नहीं है है ना but कैसा है अभी आप लोगों को थोड़ा सा खुद को upgrade करना है आपको histogram बनाना सीखना है और मैं बता दू जब आप higher classes में आ जाओगे 9th में आ जाओगे तो 9th की जो statistics है उसमें histogram आपके syllabus का part है वहाँ पे भी जोड़ा अच्छे से सीखने की कोशिश करना है ठीक है जो तुम normal graph बनाते थे यह question normal graph से अलग है किस तरीके से अलग है इस पे हम लोग बाचीत करते हैं आपको इस information का graph बनाना है ठीक है कैसे बनाएंगे देखते हैं जो यह frequency वाली information होती है ना यह frequency वाली information आपको लिखनी ह होती है कहाँ पर y-axis पर और यह जो information होती है कौन सी class interval वाली जो information होती है यह आपको लिखनी होती है x-axis पर वाइट तो पहले एक x-axis बना लेते हैं और एक y-axis बना लेते हैं अरे पाव पिदा बच्छा आ गया आजो उपर आजो ठीक है एक अपन x-axis बना लेते हैं एक y-axis बना लेते हैं तो खैर तुमारी graph copy से मेरी graph copy थोड़ी सी different है तो उसके साथ adjust करना ठीक है अभी चलो आगे बढ़ते हैं यह मैंने एक x-axis और y-axis बनाने की तयारी शुरू कर दी यह हो गया vertically जो रंडी खीशते हैं इसको y-axis कहते ह और इस तरीके से जो horizontal डंडी हम खीचते हैं इसको हम लोग x-axis कहते हैं ठीक है तो यह हो गई आप लोगों की y-axis और यह हो गई आप लोगों की x-axis और यहाँ पर हम लोग इस point को नाम दे रहते हैं origin दन इतना हमने कर लिया अब आप सबसे पहले उस class interval को देखिए आपकी class interval कितने से शुरू हो रही है जीरो से अच्छी बात है अगर जीरो से शुरू हो रही है तो बहुत अच्छी बात है अगर जीरो से शुरू नहीं हो रही होती तो हमको थोड़ी tension नहीं पड़ती ठीक है बट जीरो से अगर शुरू नहीं होती तो मैडम आप क्या करत कैसे करते वह सब मैं बता के दूँगी ठीक है तो तुम क्या बोलोगे कि अच्छा eine है ना यह madome 500 से 600 के तक की हैं तो यह जो word होता है ना 500 से 600 मतलब हम range बता रहे हैं हम range बता रहे कि यहां से लेकर यहां तक तो वैसे यह आपए class interval भी आपको range बता रहा है कि 0 से लेकर 10, 10 से लेकर 20, 20 से लेकर 30, 30 से लेकर 40, और 40 से लेकर 50, यह आपको एक range बता रहे है, तो यहाँ पर यह जो range है, 0 से 10, तो 0 तो देखो already plot है हमारा, origin मतलब 0, उसके बाद जो 10 है, वो 10 आप यहाँ माग करिए, एक डबा सफिशेंट, एक से लादा नहीं, अब कई लोगों को अपने बच्पन का graph बनाने की आदत होती है, तो लोग क्या करते हैं, next number plot करने के लिए, एक box छोड़ दिते हैं, और 20 को यहाँ plot करते हैं, ऐसा नहीं करना, histogram बनाते वक्त, कभी भी x-axis पे, graphs के बीच में, boxes के बीच में, जगा यानि की gap नहीं छोड़ा जाता है, ठीके gap नहीं छोड़ा जाता है यानि की अगर आपके पास information है, आपने 0 बना लिया, 10 बना लिया, है ना, देखो, 10 अगर यहाँ बना चुके हो, तो यह वाला 10 भी बनी गया है, दो-दो बाद 10 बनाने की जरुवत नहीं है, तो 10 के बाद क्या बनेगा, 20, 20 के बाद क्या बनेगा, 30, अब तू कहा तक जाना है, 60, तो क्या करोगे, 0 के बाद 10, 10 के बाद 20, 20 के बाद 30, 30 के बाद 40, 40 के बाद 50, 50 के बाद 60, बीना गैप छोड़े, मैंने कर दिया, एक सेक्सेस पे मैंने क्या बनाए है, class interval, तो मैं अच्छे से लिखूंगी, कि class interval, और इस तरीके से दे देंगे, हम लोगे, अब, जैसा कि मैंने तुमको बताया, कि आप लोगों को जो यह information दी होती है, frequency, इस frequency वाली information को, आपको कहां पे लिखना है, आपको y-axis पे लिखना है, कहां पे लिखना है, y-axis पे, अब ध्यान से सुनना, कई लोगों की आदत, जैसा लिखा है, वैसा का वैसा उठा के मतलब frequency लिखी है, 2, फिर लिखी है, 10, फिर लिखी है, 21, तो बदें वो क्या करते हैं, यहां लिखते है, 2, यहां लिखते है, 10, यहां लिखते है, 21, यह ऐसा मुरक्ता मत करना, basics graph बनाने आपने lower standard में सीखे हैं न, तो आना चाहिए, और अगल नहीं सीखे हैं, तो अभी सी लिखा के दे रही हूं, ठीक से सुनना, लेकिन ऐसा काम मत करना, ठीक है, ऐसे काम नहीं करते, इस बात पर ध्यान रखो, ठीक है, इस बात का ध्यान रखो, ऐसे काम नहीं करते, खेल, अभी क्या बोला है, कि हम लोगों को, जिस frequency का graph बनाना है, वो frequency शुरू हो रही है, तो स ठीक है, जिस frequency का हमको graph बनाना है, ये frequency शुरू हो रही है, क्या हुआ, क्या होगे बेटा, ठीक है, जो frequency हमें draw करनी है, वो frequency है 2, वो frequency है 10, वो frequency है 21, 19, 7 और 1, आप इन सारे में सबसे minimum number ढूँँ, सबसे छोटा, so this is your minimum, और सबसे बड़ा, यानि कि 21, this is your maximum, मतलब आपको 1 से शुरू करना है, मान लेते हैं, थोड़ा और नीचे से शुरू कर सकते हो, ऐसा कोई compulsory ही नहीं है, कि 1 से शुरू करेंगे हम तो, आप 1 के बदले 0 से शुरू कर सकते हो, और 21 पर खतम करना है, मतलब 22, 23, 24 आप इस पर भी खतम कर सकते हो, आप इस पर भी खतम कर सकते हो, यह आपको ध्यान रखना है, मतलब ऐसा नहीं करना है, कि 50, 60, 70 तक जा रहे हैं, वो नहीं, क्या करें, तो इसमें मैंने कहा कि चलो अपन लिखना शुरू करते हैं, 2 का टेवल, जैसे यहां लिख दिया 2, यहां लिख दिया 4, यहां लिख दिया 6, यहां लिख दिया 8, यहां लिख दिया 10, फिर उपर लिख दिया 12, यहां लिख दिया 14, यहां लिख दिया 16, यहां लिख दिया 18 यहां लिख दिया 20 अच्छा थोड़ा सा और उपर जाने की नीट पर सकती है तो यहां मैंने लिख दिया 22 बस खता 22 के उपर मैं इसलिए नहीं बना रही हूं क्योंकि देखो मुझे हाइस जो चीज बनानी है वो है 21 तो जब मेरा हाइस ती 21 है तो मैं 22 बना के 24 बना के 27 बना क शुरू करो हिस्टोग्राम अच्छ आप देखो मेरे जो ग्राफ कॉपी है जो अभी तुम्हारी वाली ग्राफ कॉपी से इसमें जो बॉक्स है यह अलग है तुम्हारी वाली ग्राफ कॉपी से तुम्हारी वाली ग्राफ कॉपी में कैसा होगा इस यह जो एक बॉक्स है न 5, 6, 7, 8, 9, 10, यह आप जानते हूँ, हाँ मैडम यह मैं जानता हूँ, ठीक हैं, यह जानते हूँ, यह जानते हूँ, 10 डब्बे होंगे, राइट, अभी मैंने जो मार्किंग की है, y-axis पर, वो कैसी की है, देखो, पहले मैंने 0 लिखा है, और उसके बाद मैंने 2 लिखा है, मत 10 बॉक्स खतम होने के बाद में 2 ले लिए, तो अब जो यह बीच के छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे बॉक्स बज गए, इनका क्या करना है, तो देखो, 0 और 2, इसके बीच में, मैंने क निया काओ वीच में total कितने box होते हैं total यहां पर 10 box होते हैं तो जो bीच का box है beach वाला 5 नमबर वो 5 नमबर किसreiben करता होगा वो 1 को resemble करता होगा तो अभी मुझको question में क्या graph plot करने को बोला है पहले बोला है 2 plot करो फिर बोला है 10 plot करो फिर बोला 21 plot करो तो कैसे plot करेंगे देखो उसने बोला है 0 से लेके 10 तक 2 तो यह 0 से लेके 10 और यहां पे हमने plot कर दिया यह 2 फिर 10 से लेके 20 तक graph पे उसने क्या plot करने को बोला है 10 से लेके 20 के लिए 10 plot करने को बोला है तो 10 से लेके 20 के लिए हम क्या plot करेंगे 10 यानि कि कैसा हो जाएगा यह 10 यहाँ पर है यहाँ तक लंबा और यह इस तरीके से यह ना यह इस तरीके से फिर 20 से लेके 30 तक के लिए क्या plot करने को बोला है 21 है ना देखो उपड क्या plot करने को बोला है 21 तो 21 प्लोट करेंगी अब देखो 21 तो है ही नहीं लेकिन 20 है और 22 है तो ओवियस है कि 21 जो होगा वो उनी दोनों के कहा पे होगा बीच में होगा तो कहा तक जाए हम लोग यहाँ उपर तक जाएंगे क्योंकि बीच का आप देखना आपकी ग्राफ क्रापी में बीच वाला पा करने को बोल रहा है 21 के बाद 19 प्लोट करने को बोल रहा है मैंडम बैट 19 तो है नहीं कोई बात नहीं 18 और 20 के बीच में कहीं होगा है ना तो यह होगा आपका 19 यहां कहीं यह बीच में 18 और 20 कहीं है ना अरे वाह तो यह हो गया हम लोगों का 19 है ना उसके बाद फिर क्या प यह होगा 7 यह हो गया 7 यह आमने डेंडी कर दी फिर बोल रहा है one plot गने का तो वन कहा हो गा जरूर 0 और one के बीच में कहीं रहा होगा है ना जरूर कहा रहा होगा 0,1 के बीच में तो वह कहां रहा होगा यहाँ कहीं र 싸 craic यहां कहीं यह मैंने कर दिया इसके वीच का प्लॉट यह ऐसे तो ऐसे बनाया जाता है हिस्टोग्राम आप सेवन्ध क्लास तक जो नॉमल ग्राफ बनाते आए थे यह जो बनाते आए होगे उसमें कैसा होता था कि यूजुली आप जो भी काम करते थे उसमें आप ग्याप छो कि आप नहीं छोड़ना है आपको ग्याप बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है ठीक है बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है ठीक है यह पॉइंट मेरा ध्यान रखोगे और बस बन यहां अब यहां स्केल लिखनी पड़ेगी अगर स्केल नहीं लिखोगे तो आप लोगों के मार x-axis पे हमने कितने का gap रखा है देखो 0 से 10 10 का gap 10 से 20 10 का gap 20 से 30 10 का gap सभी जगा 10 का gap है और हमने नहीं रखा है question में हमको पहले से मिला था gap ठीक है हम कहां रखेंगे वाई पहले से हम लोगों को मिला है gap रइट तो अभी हम लोग यहां पे लिखेंगे scale on x-axis 1 cm equal to 10 units, यह हमने लिख दिया, फिर उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे बताओ next में हम लोगों का क्या हो जाएगा next में हम लिखेंगे on y-axis y-axis पे आपने क्या unit लिखें, तो आप ध्यान से दीखिए आपने y-axis में किते किते का gap छोड़ा है आपने 2-2 का gap छोड़ा है तो आप लिखेंगे 1 cm equal to 2 अब देखो तुम चाहो तो यहाँ पे भी units लिख सकते हो, बट हमीशा अपने graph के data में जाना frequency के बाजू में कहीं कोई unit तो नहीं दी अगर कहीं rupees लिखा है, कहीं mm लिखा है तो वह आप लिखना otherwise units ही लिख दोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है, खत्म अच्छा, यहाँ पे y-axis पे हमने क्या plot किया है y-axis पे हमने frequency plot किये तो ऐसा आड़ा करके या लिख देना frequency इस तरीके से बनाया जाता है histogram इस तरीके से क्या बनाया जाता है histogram बनाया जाता है अब इस histogram वाली चीज में मैं तुमको एक छोटा सा note बताती हूँ इस note को ध्यान रखना ये note तुमारे लिए कापी ज़रूरी है क्योंकि ऐसा नहीं होता हर बार कि आपको अगर किसी चीज का histogram बनाने को बोले तो वो zero से start हो अगर zero से start हुआ तो then well and good अगर zero से start नहीं हुआ है तो आपको थोड़ा सा कैसा है चीजों का ख्याल रखना पड़ेगा क्या है वो चीजे किन चीजों का मुझे ख्याल रखना पड़ेगा बताईए जर आप तो ख्यार वो चीजों पर अपन बातचीत करते हैं माल लेते हैं कल को किसी question में आपको data कुछ इस तरीके से दिया जाए आपके class interval का जो data है वो आपको कुछ इस प्रकार से दिया हो कि 20 से लेके 30 30 से लेकर 40 40 से लेकर 50 और 50 से लेकर 60 मतलब 0 से start नहीं हो रहा ध्यान रखना 0 से start नहीं हो रहा ठेके नहीं हो रहा वो 0 से start नहीं हो रहा और बाजू में आपको frequency भी दे दे और बाजू में वो आपको क्या दे दे frequency का भी data दे let's say 2, 5, 11, 12 कुछ भी अब बोले graph बनाओ तो graph बनाने की कोई दिक्कत नहीं है आप graph बना सकते हो बहुत अच्छे से बना सकते हो अब हम जानते हैं कि class interval नामा के चीज हमेशा x-axis पर आएगी और frequency नामा के चीज हमेशा कहां आएगी y-axis पर आएगी तो पहले तो आप x-axis y-axis बना लो graph बनाते हो मैं फिलाल अभी सिर्फ x-axis बना रही हूँ ठीके ताकि तुमको समझ में आए कि अच्छा मैडम क्या बताना चारी अगर 0 से शुरू नहीं हुआ तो ये रही आप लोगों की x-axis अब देखो graph इस बार 0 से शुरू नहीं होगा बराबर फिर 30 लिखोगे फिर 40 लिखोगे फिर 50 लिखोगे और जैसा graph बना रहे थे वैसा बनाओगे लेकिन इस बार क्योंकि आपका graph 20 से 30 में है पहला graph आपका 0 से नहीं है इस बार आपका पहला graph 20 से 30 में है ठीके इस बार आपका graph कहां से 20 से 30 में है तो आपका जो ग्राब बनेगा वो बनेगा यहां से मतलब एकदम Y-axis को चिपक के नहीं बनेगा यह बीच में क्या रहेगा यहां बीच में ग्याप रहेगा तो ध्यान रखना कईवा स्टूडेंट्स फ्लो फ्लो में इस ग्याप को इग्नोर कर देते हैं ठीक है औ अगर कोई चीज जिरो से स्टार्ट नहीं हो रहे है तो उसको चिपका के करने का कारियर आप मत करियेगा दूसरी चीज़ अभी यह रेखो 20 से 30 कितने का ग्याप है? 30 से 40 कितने का gap है 10 का gap है 40 से 50 कितने का gap है 10 का gap है बराबर कह रही हूँ मैं लेकिन 0 से लेकर 20 तक की जगा है वहां कितने का gap है वहां 20 का gap है तो ये तो गलत हो रहे कि graph मनाते वक्द 10 का gap और वो जो आपका origin वाला part है उसमें आपका gap 20 का ये तो गड़ बड़ है भाई ये तो गलत चीज है फिर अप क्या करें तो ऐसे में जब आपके histogram वाले gap और वो beach वाला gap अगर आपका match नहीं करे तो यहां पर आप एक इस तरीके का symbol बनाएंगे बीच में ऐसा इसे कहते है clinch mark ठीके आप इस mark को बनाएंगे ये mark इस चीज को दर्शाएगा कि भाई बीच में जो है न वो gap constant नहीं है वो तो कि हम उस तरफ के numbers को count मत करो आपका counting यहां से शुरू होगी ठीक है यह बताता है तो उमीद करती हूँ जो मैं सिखाना चाहा रही थी histogram बनाना वो तुमारे बेजे में गया है और जाना ही चाहिए क्योंकि इसी के basis पर जो तुमाई data handling की पहली exercise है उसका तुमें histogram वाला काम वहाँ पर करके मुझको दिखाना होगा ठीक है अभी फिलहाल हम लोग यह वीडियो यहां रोपते हैं आज की class में histogram हमने कैसे बनाते हैं यह हमने बनाना सीखा histogram के अलावा हम लोग कुछ normal grass बनाना भी सीखेंगे मतब सीखेंगे क्या है तुमको आता है इस topic पर move करेंगे histogram की study करना जैसे पहले दिन हमने क्या सीखा pie chart बनाना फिर हमने क्या सीखा pie chart की study करना तो वैसी अभी हमने क्या सीखा histogram बनाना इसके बाद हम क्या सीखेंगे histogram की study करना है ना फिलाल अभी इस वीडियो को यहां पर हम लोग ग्रूप ने हैं जाँ ने हैं